Hello and welcome to our YouTube channel quick prep. My name is sharukh saifi. तो बच्चों आज की इस वीडियो में मैं आपको करा रहा हूं क्लास 12 HISTORY से जुड़ा चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है राजा किसान और नगर। इस चैप्टर के 20 ऐसे MCQ से रिलेटेड क्वेश्चन जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक खास बात उन बच्चों के लिए जो चैनल पे नए हैं, बच्चों कंटेंट से रिलेटेड जो आपको चैप्टर पढ़ाने होते हैं वो मैंने ऑलरेडी 9 चैप्टर तक कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी सभी की सभी वीडियो। हर एक वीडियो 3 या 4 पार्ट में डिवाइडेड है जो कि काफ़ी डीप तरीके से विद एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाई गई है। उनसे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला। अगर आपको चैप्टर के कंटेंट से रिलेटेड देखना है तो आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। यहाँ पर हमारी MCQ की सीरीज चल रही है, जल्द ही ये खत्म होने के बाद शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन ये वाली भी सीरीज आपको इस चैनल पे देखने को मिलेगी। तो मैं चाहता हूँ अगर आप चैनल पे नए हैं तो जरूर जुड़े और साथ ही TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूले, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, क्योंकि PDF जो नोट्स है वो वहीं पर ही अवेलेबल कराए जाएंगे और WhatsApp ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको कमेंट और डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो चलिए बच्चों आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं जो होने वाली है काफी मजेदार। वीडियो को अभी से आप लाइक जरूर कर दीजिएगा। शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ, जिसमें बात की गई है कि चार वेदों में सबसे बड़ा माना जाता है कौन सा। ऑप्शन देखिए, ऋग्वैदिक, सामवेद, अथर्ववेद या फिर यजुर्वेद। तो बच्चों आप जानते हो कि जो वैदिक काल था वो दो युगों में बटा हुआ था, एक था ऋग्वैदिक काल, दूसरा था उत्तर वैदिक। तो ऋग्वैदिक के अंदर ऋग्वेद जानते हैं जिसका टाइम पीरियड 1500 हजार के बीच में था, और जो उत्तर वैदिक था उसका टाइम पीरियड 1000 से 600 ईसा पूर्व के बीच में था। तो इस हिसाब से जो ऋग्वैदिक है वो सबसे बड़ा काल माना जाता है, जिसके अंदर इकलौता यही आता है। तो ये आप याद रखना, ठीक है बच्चों। और बाकी उत्तर वैदिक में साम, अथर्ववेद और यजुर्वेद तीनों आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है कि ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का अर्थ सर्वप्रथम किसने निकाला था। तो ये भी एक लड्डू सा क्वेश्चन है, अगर आपको चैप्टर की अच्छी अंडरस्टैंडिंग है तो। ऑप्शन देखिए पहले, Alexander Cunningham, James Anderson, general director या फिर option number D James Prinsep. तो बिल्कुल आसान है, जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का सबसे पहले अर्थ निकाला था। अभी इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और आएगा, जरा आप ध्यान रखना, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन नंबर 3 है कि गण और संघ नामक महाजनपदों पर शासन हुआ करता था किसका। ऑप्शन देखिए, राजा, ब्राह्मण, कई लोगों के समूह का या फिर सैनिक। तो बच्चों अगर आप गण संघ के बारे में अच्छे जानते हो तो जी हाँ, इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है, गण और संघ पर कई लोगों का समूह होता था। तो ये आप याद रखना, काफी इजी सा है क्योंकि ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। यहाँ पर मैं एक्सप्लेन ज़्यादा नहीं करूंगा, वीडियो लंबी हो सकती है। कंटेंट में सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझाई गई थी। क्वेश्चन नंबर 4 है कि सबसे प्राचीन अभिलेख किस भाषा में लिखे जाते थे। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप एग्जाम वाला भी इसे कह सकते हो। ऑप्शन देखिए, अरबी, यूनानी, प्राकृत या फिर देवनागरी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है बच्चों वो है आपका ऑप्शन नंबर 3, प्राकृत भाषा में सबसे प्राचीन अभिलेख लिखे जाते थे।
क्वेश्चन नंबर फाइव है कि किस राजा को पियदस्सी अर्थात मनोहर मुखाकृति वाला कहा गया है? ऑप्शन देखिए, बिंबसार, अजातशत्रु, अशोक या फिर गौतमीपुत्र शातकर्णी। तो बच्चों इसका भी जिक्र आप शुरुआत में ही आ गया था, पियदस्सी से ज़्यादातर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो अशोक को कहा गया है। मनोहर मुखाकृति का मतलब होता है एक प्रकार से आकर्षण वाला, काफ़ी ज़्यादा सुंदर, अट्रैक्टिव, तो ये आप याद रखना। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि महाजनपदों की कुल संख्या कितनी थी? तो ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, कई बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, दस, ग्यारह, पंद्रह या सोलह। तो आप जानते हैं कि सोलह महाजनपद इनकी संख्या थी। सबके बारे में एक एक करके मैंने आपको बताया भी था और लिस्ट भी आपके सामने शो करी थी, तो आप यहाँ पर भी देख सकते हो उस लिस्ट के बारे में कि इसके अंदर कितने जनपद थे। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि इनमें से महाजनपद गंधार की राजधानी थी, कौन सी थी? कौशाम्बी, तक्षशिला, राजगृह या फिर इंद्रप्रस्थ। तो बच्चों अगर आपको सोलह जनपदों के बारे में आपको अच्छे से पता है तो किसी भी एक जनपद के बारे में आपसे जरूर राजधानी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है, वो कोई भी हो सकता है। यहाँ पर मैंने गंधार से पूछी है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका option number B, Takshashila Gandhara की कैपिटल थी। क्वेश्चन नंबर एट है कि इनमें से कौन सा महाजनपद गणतंत्रात्मक से जुड़ा हुआ था? ऑप्शन देखिए, मगध, अयोध्या, वज्जी या फिर कुशावती। तो ये भी मैंने डिस्कस किया था, जिस पहले एक बार आंसर देखते हैं। इसका जो correct answer option number C है, वज्जी। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि हर एक वंश के संस्थापक कौन थे? तो एक डायनेस्टी से जुड़ा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, जरा आप ध्यान रखना, अब वो कोई भी हो सकता है। ऑप्शन देखिए पहले, नागदशक, बिंदुसार, घनानंद या फिर बिंबिसार। अक्सर बच्चे कंफ्यूज ना दो नामों के साथ बहुत होते हैं, एक बिंदुसार और बिंबिसार। इनका जो जिक्र था मैंने चैप्टर के अंदर अच्छे से समझाया था। तो यहाँ पर हर्यक वंश की बात चल रही है कि संस्थापक कौन थे, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर है बिंबिसार। कई बच्चे बिंदुसार पे क्लिक कर देते हैं बट वो गलत हो जाता है, और कुछ बच्चे ऐसे भी है जो नागदशक पे क्लिक कर देते हैं। लेकिन बच्चों ये जो नागदशक है ना वह हर्यक वंश के संस्थापक नहीं बल्कि इस वंश के आखिरी सम्राट थे, तो आप ये याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है कि प्रशस्तियां जिसमें राजा की डैश क्या होती थी? अच्छाइयां लिखी होती थी, बुराइयां लिखी होती थी, ये और भी दोनों हो सकता है, यानी अच्छाइयां बुराइयां दोनों, और या फिर इनमें से कोई कुछ और ही लिखा होता था। तो प्रशस्तियां मतलब एक प्रकार से अपनी बड़ाई लिखना। तो राजा जो थे अपने दरबारियों को, उनके दरबारी ही इनकी प्रशस्तियां लिखते थे कि इनके द्वारा जो कामकाज होते थे ना वो सभी के सभी इनमें लिखा जाता था। तो खासकर राजा की बड़ाइयाँ इसके अंदर लिखी जाती थी। तो इस हिसाब से option number A is a correct answer.
क्वेश्चन नंबर इलेवंथ है बच्चों की दक्षिण भारत में प्रसिद्ध तमिलकम में राज्य शामिल थे। तो ये भी चैप्टर में आया था, यहाँ पर बच्चे बड़े कंफ्यूज होंगे क्योंकि मैंने ऑप्शन ही कुछ इस प्रकार डाले हैं, तो आप जरा ध्यान देना ऑप्शनों पर। तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरला, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर तमिलनाडु, केरला, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश। तो बच्चों इसके अंदर जिसके अंदर मध्य प्रदेश आ रहा है वो तो आप वैसे ही गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है सिर्फ दक्षिण भारत की यानी कि साउथ इंडिया की। तो उसके अंदर कौन कौन से खासकर राज्य आपको देखने को मिलते हैं, केरला हो गया, कर्नाटका हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तमिलनाडु हो गया, तो उन सबका जिक्र आपको ऑप्शन में भी मिल रहा है। तो देखिए ऑप्शन नंबर जो बी है ना वो इसका करेक्ट आंसर है तमिलकम। तो ये आप याद रखना, जब चैप्टर समझाया था तो अच्छे से आपको बताया भी था, उसके अंदर चोल, चेर, पांड्या इन सब का जिक्र आता था, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आपको याद होना जरूरी है और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है कि गुप्त साम्राज्य के संस्थापक थे कौन? ऑप्शन देखिए, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय। तो याद रखना इसका जो करेक्ट आंसर है सभी में गुप्त आ रहा है। अब जो जिसने पढ़ा ही नहीं है चैप्टर या जिसे पता ही नहीं है तो वो कैसे इसका क्लिक कर सकता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है बच्चों वो श्रीगुप्त है। कुछ बच्चों को ऐसा लगता है कि चंद्रगुप्त हो सकता है क्योंकि इनका नाम बहुत फेमस है, नहीं, यहाँ पर गुप्त साम्राज्य की बात हो रही है, इसे गुप्ता साम्राज्य भी कहा जाता है, तो आप ये याद रखना। क्वेश्चन नंबर तेरहवा है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मुझे ऐसा लगता है बच्चों, अपना मैं पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ आपको, इसे आप मार्क कर लीजिएगा अपनी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में जो एग्जाम में आ सकती है, बोर्ड एग्जाम में, याद रखना। तो प्रयाग प्रशस्ति की रचना इनमें से किसने करी थी? ऑप्शन देखिए, हरिवंश राय, सतकर्णी, हर्षवर्धन या फिर हरिसेन। तो बच्चों प्रयाग प्रशस्ति जो है ना वह इलाहाबाद स्तंभ में लिखी गई थी, जो इसकी रचना थी वो हरिसेन के द्वारा करी गई थी। तो अब ये याद रखना, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि गणतेंदु जातक कथा कहानी में इनमें से किसके बारे में बताया गया है? तो ये जातक कथाएं एक प्रकार की कहानियां होती थी, तो इसका भी जिक्र आपको इस वाले चैप्टर में अच्छे से समझाया था, इवन मैंने आपको कहानी भी बताई थी। तो जरा देखते हैं कितने बच्चे अपना सही आंसर दे पाते हैं, रानी की, राजा की, सिपाही की या फिर दरबारी की। तो बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। इसके अंदर एक कुटिल राजा की कहानी का जिक्र आता है कि उसकी प्रजा जो थी उससे किस प्रकार से निराश रहती थी, और इसका पता उसे तब पता चलता है जब वह अपने ही साम्राज्य में भेष बदल के जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि वेल्लार संबंधित है। तो बच्चों ये जो क्वेश्चन है ना वो आपका IAS, UPS, government exam, teacher exam, इन सभी में पूछा जाता है। तो देखिए ऑप्शन देखिए पहले, भूमिहीन किसानों को, छोटे जमींदारों को, बड़े जमींदारों को या फिर दासों को। तो बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, बड़े जमींदारों को वेलार कहा जाता था। अगर वहीं दास की बात की जाए तो कैसेडियर इन्हें कहा जाता था और भूमिहीन किसान जो थे उन्हें उनवार कहा जाता था। तो ये आप नाम याद रखना। अगर आपको अच्छे से देखना है तो आप चैप्टर देखिए, अगर पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। गैलरी में सभी चैप्टरों की आप आराम से देख सकते हैं। कंप्लीट एनसीईआरटी का निचोड़ दे रखा है आपके लिए कि आपको पढ़ने की कोई नीड ही नहीं होगी विद एग्जाम्पल के साथ। आप जरूर देखो बच्चों। क्वेश्चन नंबर 16 है कि राजा लोग ब्राह्मणों को किससे पुरस्कृत करते थे, यानी उन्हें जो अवार्ड दिया करते थे वो क्या होता था। ऑप्शन देखिए, सोना, चांदी, तामपत्र या फिर पेपायरस। तो इसका जो करेक्ट आंसर है इंपॉर्टेंट भी है, तो ऑप्शन नंबर सी तामपत्र उन्हें दिया करते थे। तो ये भूमि वाले के अंदर मैंने आपको बताया था बच्चों, तामपत्र के बारे में भी आपको बताया था वो किस प्रकार दिखाई देता था। क्वेश्चन नंबर 17 है कि आहत सिक्के किस धातु के बने होते थे। ये बड़ा मजेदार क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए, तांबा और चांदी, सोना और चांदी, तांबा और सोना या फिर एल्युमिनियम और प्लास्टिक। तो आहत सिक्के वो होते थे जो कि थप्प मार के यानी प्रेस करके बनाए जाते थे। तो खासकर ये तांबा और चांदी से बने होते थे। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। छठी शताब्दी में राजाओं के द्वारा इन्हें प्रचलित किया गया था, चलन में ये आए थे। तो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, आहत सिक्के से रिलेटेड एक नया क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है, तो आप ये याद रखना बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो श्रेणी कहा जाता था किसे? ऑप्शन देखिए, किसानों के समूह को, राजाओं के संघ को, व्यापारियों के संघ को या फिर दरबारियों के समूह को। तो इसका करेक्ट आंसर है, काफी सिंपल सा हो जाता है। श्रेणी का जब जिक्र आएगा तो आप व्यापारिक या फिर उत्पादक यानी कि जो प्रोड्यूसर थे उनका आप नाम लोगे, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। ये नगरीय जनसंख्या में मैंने आपको बताया था राजा, किसान और नगर से रिलेटेड, तो ये भी आपको पता होना जरूरी है। ऐसी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पुट भी हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है कि मुद्रा शास्त्र से आशय है। ऑप्शन देखिए, भूमि के अध्ययन, सिक्कों का अध्ययन, इतिहासों का उपनाम या फिर अभिलेखों की जानकारी के स्रोत। तो मुद्रा शास्त्र अगर एक कॉमन सेंस लगाई जाए तो मुद्रा पहले आ रही है, तो मुद्रा मतलब करेंसी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सिक्कों का अध्ययन ही ये कहलाता है। जी हाँ, बिल्कुल आप ठीक हो, तो correct answer is option number B है। क्वेश्चन नंबर 20 है कि शासकों की प्रतिमा और नाम के साथ सबसे पहले सिक्के जारी किए गए थे। तो बच्चों आप जरा ध्यान देना, यहाँ पर बात हो रही है प्रतिमा और नाम के साथ सिक्कों की। ऑप्शन देखिए, चंद्रगुप्त द्वारा, बिंदुसार के द्वारा, कुषाण के द्वारा या फिर हिंद यूनानियों के द्वारा। तो इसका जो आंसर है आपसे मुझे कमेंट में चाहिए, तो जरूर आप कमेंट करके मुझे इसका करेक्ट आंसर बता देना। तो आप काफ़ी होशियार हैं, आपके लिए काफ़ी इजी होएगा। अगर आपने चैप्टर पढ़ा है तो आप जरूर बताना, ठीक है। अभी रुकिए, अभी आपके क्वेश्चन खत्म नहीं हुए, एक स्पेशल क्वेश्चन है मैं आपको बताता हूं अभी, देखिए।
क्वेश्चन नंबर है 21, जिसमें बात की गई है कि जेम्स प्रिंसेप ने अशोककालीन ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब निकाला था। ये क्वेश्चन शुरुआत में भी आया था कि उसने इसका अर्थ तो निकाल लिया था, लेकिन कब निकाला था। अब इस क्वेश्चन को आखिरी में रखने का मकसद मेरा ये था, पहले आप बच्चे ऑप्शन देखिए, 1836 में, 1837 में, 1834 में या फिर 1838 में। तो जब आप एनसीईआरटी की बुक देखोगे ना तो आपको इसका correct answer option number D मिलेगा। 1838 में जेम्स प्रिंसेप ने अशोककालीन ब्राह्मी लिपि का अर्थ निकाल लिया था। जब मैंने आपको चैप्टर समझाया था तो बच्चे वहां पर ये बिल्कुल आखिरी में इसका जिक्र आता है, जब आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है तो वहां पर मुझे एक थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है ईयर को लेके कि 1834 मैंने आपको बताया था, लेकिन करेक्ट आंसर इसका 1838 है। तो मैं इसलिए इसकी सॉरी कहना चाहता हूं और उस वीडियो में मैं कमेंट में उसका करेक्शन भी डाल दूंगा और करेक्ट डेट भी लिख दूंगा टाइमिंग के साथ। तो अक्सर छोटी मोटी गलतियां हो जाती है, तो मैं चाहता हूं कि आप क्रॉस चेक जरूर कीजिए करेगा, क्योंकि 99% सब सही होता है, बस 1% थोड़ा इधर उधर हो जाता है क्योंकि डेटा कुछ ज़्यादा ही होता है वो पढ़ाई में ये छोटे मोटे एरर आ जाते हैं। तो बच्चों इसलिए एग्जाम में आप गलती ना कर सको, इसलिए ये क्वेश्चन को डालना आप बच्चों के लिए काफ़ी ज़रूरी था। आई होप कि अब आपको अच्छे से पता चल चुका होगा, ठीक है। ये थे हमारे चैप्टर नंबर 2 राजा किसान और नगर से जुड़े टॉप 20 MCQ से रिलेटेड क्वेश्चन। आई होप कि आपको काफ़ी अच्छे भी लगे होंगे। एक क्वेश्चन आपसे पूछा है, आप उसका आंसर कमेंट में ज़रूर कर देना। आई होप कि बच्चों आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलेगा। साथ ही चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। और बाकी कुछ लिंक दे रखे हैं TELEGRAM ग्रुप का, WHATSAPP ग्रुप का, INSTAGRAM का, आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म को। PDF के लिए स्पेशली TELEGRAM ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए फिर आज की इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपको फिर एक नई वीडियो के साथ।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।